हेलो फ्रेंड्स, मैं bharti patni आज आपको बताने जा रही हूँ मक्के का चूरमा किस तरीके से बनाया जाता है। आइए देखते हैं इसमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहले मक्के का आटा, जो कि मोटा होता है, होना चाहिए। 200 ग्राम लिया है हमने। इसी के बराबर के मात्रा का बूरा लिया है, जो कि इसको मीठा बनाएगा। और इससे आधी मात्रा यानी कि 100 ग्राम घी लिया है हमने। 10-12 पिस्ता की कतरन और 7-8 बादाम की कतरन लिए, 5-7 इलायची कुटी हुई लिए हमने। तो अब इसको हम बनाना चालू करते हैं। चूरमा बनाने के लिए सबसे पहले आटे में कुछ नहीं डालना है, खाली पानी से बनाना है। पानी डाल के ये हमारा आटा इस तरीके से बन गया है। थोड़ा सा नरम ही चाहिए, ज़्यादा हार्ड नहीं चाहिए। और ये मोटी मोटी इसको बोलते हैं रोट। तंदूर हमारा गर्म हो गया है और इसमें इस तरीके से ये रोट डाल देंगे। इसी तरीके से एक दूसरा बना के भी डाल देंगे। इसको मोटा ही रखना है, क्योंकि पतला बनाएंगे तो ये इसकी जो सिकाई होती है उसे जल जाएगा और फिर इसमें जो गुद्दा होता है जो हमको चाहिए होता है वो नहीं मिल पाएगा हमको, इसलिए इसको मोटा ही रखना है। ये देखिए चूरमा हमारा एक तरफ से सिक के तैयार हुआ है। अब इसको उलट देंगे। ये देखिए, अब दूसरी तरफ से भी सेकना है इसको। ये हमारा रोट दोनों तरफ से सिक के तैयार हो गया है। इसको मीडियम फ्लेम पे हमने सेका है। मीडियम फ्लेम पे इसलिए कि अंदर से कच्चा ना रह जाए, और ज़्यादा धीमे आंच पे करेंगे तो ये हार्ड हो जाएगा, इसलिए मीडियम पे रखना पड़ता है इसको। गैस बंद कर देंगे, इसको उतारेंगे और हाथ से ठंडा करके टुकड़ों में कर लेंगे इसको। फिर ठंडा होने पर मिक्सी में पीस लेंगे इसको। बूर हमारा पिस के तैयार हो गया है, मिक्सी में हमने पीस लिया है। ये देखिए इस तरीके से दरदरा ये रहेगा और इसमें बूरा मिला लेंगे।
और घी जो हमने पिघला लिया है, क्योंकि सर्दियों में ये जम जाता है, इसको भी इसमें डाल देंगे। अब इसमें बादाम, पिस्ता, पहले पिस्ता फिर बादाम, किसी भी क्रम से डाल सकते हैं ये हम। और थोड़ी सी इलायची, इलायची इसका स्वाद बढ़ाएगी और खुशबू भी इसमें बढ़ाएगी। ये देखिए, आप चाहें तो इस तरीके से भी इसको खुला भी परोस सकते हैं या इस तरीके से चूरमा भी बना सकते हैं, लड्डू, या जैसे चाहे आप शेप दे सकते हैं इसको। हमारा मक्का का चूरमा बनकर तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसको लड्डू की शेप में बना सकते हैं, चाहे किसी प्लेट में या किसी कटोरी में जमा कर सेट करके और उसको उस तरीके का आकार दे सकते हैं, किसी भी आकार में बना सकते हैं और परोस सकते हैं। आप जब चूरमा खाते खाते परेशान हो जाएं या थोड़ा मीठा खाते खाते नमकीन खाने की इच्छा हो जाए तो उसके साथ दाल को एंजॉय कीजिए और चटनी, चटपटी सी चटनी, बीच बीच में चूरमा खाते जाइए, बीच बीच में दाल खाते जाइए, एंजॉय कीजिए। आप लोग ट्राई कीजिए, खुद खाइए, परिवार वालों को खिलाइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और पसंद आए तो शेयर कीजिए।